अब मैं थोड़ी से मैं सोच रहे हैं सीट्स लगा दूँ क्योंकि थोड़ी बारिश स्टार्ट होगी पीच में तो इस दो दिन बहुत गर्मी थी तो कुछ मेरी ग्रो बैक्स खाली हो गए हैं क्योंकि कुछ जुकेनिस बगरा लगाई थी वो उसके प्लांट सुखने लगें अब मैं सोच रहे हैं तो थोड़ा सा गुडाई कर दे रही हूं खुड़ पीस के और फिर मैं सेट्स ग्रो करूंकि तो देखते हूं लगते कि ने लगते हैं क्योंकि थोड़ा लग रहा है कि मौसम अभी सही है जून में तो पतानी कैसा होगा तो रेडी तो कर दिया देखें मैंने अपना ये खोद खातके और गुड़ाई करके और वाटरिंग करके अब शाम को थोड़ा अभी शाम के बज़े हैं 4.45 तो अभी मैं सीट्स इसमें ग्रो कर दूंगी जुकेनी स्के करूंगी लॉंग जुकेनी और राउंड वाली के तो देखते हूं होते की नह अगे वे थे उनकी रूट्स तो इन सब को मैं निकाल रही हूं उन में फ्रूटिंग तो हो रहती है लेकिन अच्छा साइज नहीं हो था फ्रूटिंग का तो आप मैं फिर से सीट्स लगा के देखती हूं और मैं फर्स टाइम लगाऊंगी समंत में क्योंकि अभी सुन रहे और पॉट्स में भी ग्रो बैक्स में लगाए हैं और यह सब खाली हो गया ने जुके निस थी तो वह खराब होगी तो पहुत छोट छोटे फ्रूट्स आ रहे थे और यह वाला देखे एक रेडी कर दिया है तो थोड़ा सा इसको मॉश्यर इसमें से थोड़ा मेंटेन करके करणे इसमें मैं सीट्स लगा दो कि थेे कैसा इसर निकलता है तो इस طरह से आप सॉइल को देखे इस तरह से जब बी आपको सीट्स लगा रहे नहींगे इस तरह सी गुडॉट्स कर दिजिए आ के पास जो भी साधनों यह देखिए ठोगी ड्राइ लीव्स और जो भी जड़ वेगर हैं पहले वले प्लांट्स की उससे तो इससे क्या होगा कि जो रूट्स हमारे दूसरा प्लांट लगाएंगे उसकी रूट्स बढ़ने में बहुत हेल्प मिलेगी इसको क्योंकि मिट्टी धीली धीली होगी थोड़ी सी अच्छी होगी जिस तरह से हवा अच्छी तरह से मिलेगी सीट्स को जो भी हमारे स्विल्डिंग्स वेगर होगेंगी तो देखिए जैसे यह सब पूरा उड़ा तो इस तरह से यह देखिए तो इस तरह से मैं कर रही हूं और फिर इस अबिछे देखे बहुत डॉट राइड राइस सी है जो कि मैंने से पानी वेगर अब ने दिया था बहुत दिनों से इसमें कोछ थाई नहीं दो देखे यह देखे साइट में क्यों त्यूट यह देखे इसको मैं पूरा अख्यूटराँ से अभी को वाटरिंग कर दूगी यह जो भुर भुरी मिट्टी कहते हैं मतलब एकदम से खुली-खुली मिट्टी एक तरह से कहा जाता है तो उस तरह से स्वाइल होनी चाहिए कोई भी सीट्स लगाते हैं तो जो रूट्स डैबलफ होने में बहुत हेल्फूल होता है इसी लहें कर दिया इसको तो मягने चीच टरह से कर दिया यह जै जो तो वैं शॉय नहीं पर बहुत है तो सॉयल रेड़ी करने का यह तरीका है कि पहले हम अच्छ़णा स्वाइल को देखने कर फ़ियन ड्राइद राइदनेस नहीं है यह थोई डॉट्सशली फी शूरू से ही और उसमें watering भी अच्छे से नहीं मेरे को लग रहा हुई है तो इस तरह से अब इसमें मैं seeds ब्रोब करतूंगी तो देखूंगी कि होते हैं कि नहीं होते हैं क्या होता है फिर भी मैं क्योंकि खाली है भी तो करूंगी मैं जुकेनिस के round वाली और long वाली तो जैसे भी result निकलेगा तो आपको देखाऊंगी मैं कि किस तरह का result है तो इस तरह से आप soil को खाद बगर इसमें मीली थी तो इस तरह से soil को आप ready करिए अगर seeds लगाते हैं यह देखे तो अच्छा result मिलता है आप इसमें थोड़ी से watering कर देंगे तो यह मेरे दो grow back ready हो गए है soil और खाद बगर है इसमें थोड़ी से और डाल दूँगी देखूंगी और यह देखे तो आज के लिए बस इतने हैं अगर चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे लाइक करिए शेयर करिए और सब्सक्राइब कीजे कुछ यह seeds मैं लिया यह लॉंग जुक कि देखे क्या होता है बीज उपते हैं कि नहीं उपते हैं हमारे जैसे रिजन्ट मिलेगा आपसे जरूर श्यो करूंगा